Welcome to Class Oxide CUET। So इस video में हम लोग एक entrance exam की बात करेंगे, that is NIFT, NIFT, National Institute of Fashion Technology। तो 2023 में जो इसकी एग्जाम है, तो जो भी इसकी रिलेटेड information है, ये exam pattern कहाँ पे होंगे, कैसे होंगे, टोटल सभी कुछ इस video में हम लोग इसका बात करेंगे। तो सबसे पहले nift है क्या एंड लाइक करियर वाइज अगर बात करें तो लाइक आपको ये क्यों ऑप्ट कर सकते हो आप या क्यों करना चाहिए, because जैसा कि मैंने बताया NIFT National Institute of Fashion Technology। तो आप में से अगर किसी स्टूडेंट का फैशन रिलेटेड फील्ड में अगर इंटरेस्ट है, जैसे फैशन डिजाइनर या फैशन मार्केटिंग या फिर रिटेल बायर, आप क्वालिटी कंट्रोलर, तो इस तरह के फील्ड में अगर आपका इंटरेस्ट है तो फिर ये entrance exam दे करके आप अपना जो ग्रेजुएशन का कोर्स है इस पर्टिकुलर फील्ड में कर सकते हो। और इसके लिए गवर्नमेंट की जो कॉलेज जो है, जो पब्लिक जो कॉलेज जो है, वहां से आप बहुत ही आराम से आप अपने कॉलेज जो है अपना ग्रेजुएशन कर सकते हो। आपको इसके लिए कुछ entrance test पास करना होगा, तो उसी एंट्रेंस के बारे में बात करते हैं। तो इस nift के अंदर में आफ्टर क्लास 12, मैं पहले बता दूं, आफ्टर क्लास 12 आपके सामने दो कोर्स होते हैं, ठीक है। तो क्लास 12 के बाद जब आप एडमिशन लेने जाओगे तो आपके सामने दो कोर्स ऑप्शन है। पहला ये वाली जो कोर्स है ना, जैसे बैचलर ऑफ फैशन टेक्नोलॉजी, जिसको BF take बोल रहे हैं, ये वाला कोर्स है किसके लिए, जिनका साइंस स्ट्रीम है। अगर आपका फिजिक्स है, अगर आपका मैथ है, तब जाकर के ये कोर्स आप ऑप्ट कर सकते हो। लेकिन इस पर्टिकुलर कोर्स के लिए साइंस की कंडीशन नहीं है, तो ये ह्यूमैनिटीज की स्टूडेंट हो या फिर साइंस या कोई भी दूसरा स्ट्रीम का स्टूडेंट जो है वो उसको जो है अप्लाई कर सकता है। तो bachelor of fashion technology, bachelor of fashion, bachelor of design, that is B des programs, तो ये किन के लिए है, अगर आपकी साइंस नहीं है तो भी आप इस केस में अप्लाई कर सकते हो। पैटर्न क्या है एग्जाम का, उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले बी डेस प्रोग्राम, जैसे मैंने बताया, इसके लिए आपको साइंस जो है वो नहीं चाहिए इस पर्टिकुलर स्ट्रीम के लिए। तो इसका बेसिकली पैटर्न ऐसा है कि आपके सबसे पहले एक entrance test होगा। उस entrance test के अंदर में बेसिकली आप बोल सकते हो कि दो तरीके का कैटेगरी होगा, डिवाइड कर सकते हो। एक है जनरल एबिलिटी टेस्ट पेपर और दूसरा होगा क्रिएटिव एबिलिटी टेस्ट। तो दो टेस्ट होंगे आपके सबसे पहले, और इस टेस्ट में जैसा परफॉर्म करोगे उसके हिसाब से आपकी रिजल्ट आएगी। और फिर आप फिर सिमुलेशन जो है, सिचुएशन टेस्ट जो है, या फिर इंटरव्यू, तो ये आप दोगे। और फिर इसके बाद फाइनल रिजल्ट आएगी। तो आपको याद रखना है, सबसे पहले आप GAT and CAT ये जो दो टेस्ट है ये दोगे, इसके अकॉर्डिंग आपकी रिजल्ट आएगी। फिर उस रिजल्ट के हिसाब से आपको सिचुएशन टेस्ट या इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और फिर वो जब आप पास कर जाओगे तो फिर फाइनल एक जो है एक फाइनल रिजल्ट आएगी। तो general ability test and creative ability test क्या है, इसके बारे में बात करते हैं। अब एक और चीज याद देख लो कि जनरल एबिलिटी टेस्ट में जो आपकी मार्क्स आएगी ना, उसका 30% वेटेज जो है आपका स्कोर में डिसाइड होगा। तो आपके स्कोर का 30% वेटेज जो है वो जनरल एबिलिटी टेस्ट से आएगा। क्रिएटिव एबिलिटी टेस्ट 50% काफी ज्यादा, एंड सिचुएशन टेस्ट या फिर इंटरव्यू जो है यहां से 20%।
तो यहाँ पे आप देखो जनरल एबिलिटी टेस्ट की अगर बात करें तो ये जो पेपर जो आएगी, जो टेस्ट जो होगा, ये हिंदी एंड इंग्लिश लैंग्वेज में अवेलेबल होगी। टोटल 2 our का टाइम आपको दिया जाएगा, 120 मिनट, जिसमें आपको 100 क्वेश्चंस करने होंगे। और इन 100 क्वेश्चंस में से अगर हम लोग बात करें तो कुछ ऐसा डिवीजन है, यहाँ देखो आप कम्युनिकेशन एबिलिटी से 25 क्वेश्चंस आप देख सकते हो, इंग्लिश कंप्रीहेंशन से 25, क्वांटिटेटिव एबिलिटी जो है मैथ्स जो है वहां से 20, एनालिटिकल एबिलिटी रीजनिंग से 15 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, and then current affair general knowledge यहां से जो है 15 जो है क्वेश्चंस आएंगे। तो यहां से आप जो परफॉर्म करोगे, जो भी स्कोर आपका आएगा, मान लो यहाँ पे 100 मार्क्स में से आपका स्कोर अगर मान लो 80 आएगा तो इसका 30% कंसिडर किया जाएगा। तो 80 का 30% निकालेंगे, ठीक है, तो 24 मार्क्स यहां से आएगा। समझ में आ रहा है? तो जनरल एबिलिटी टेस्ट में जो परफॉर्म करोगे उसका 30%। Then उसके बाद उसी दिन याद रखना, general ability test and creative ability test separate days नहीं होंगे, सेम डे में होंगे। तो क्रिएटिव एबिलिटी टेस्ट जो है इसमें क्या होगा, तो आपको कुछ मटेरियल्स दिए जाएंगे, कुछ कलर या फिर कुछ कलर्स वगैरह दिए जाएंगे, कुछ डिजाइन्स वगैरह आपको बनाने होंगे। तो ये थोड़ा सा जो आप जनरली जो मैथ रीजनिंग वगैरह जो भी पढ़ते हैं उससे थोड़ा सा अलग है ये नॉलेज। यहाँ पे आपके डिजाइन एबिलिटी को चेक किया जाएगा। तो फिर यहाँ पे जो भी आपका स्कोर आएगा उस स्कोर का 50% कंसिडर किया जाएगा। और जैसे मैंने बताया GAT and CAT इन दोनों के स्कोर को मिला करके एक रिजल्ट निकलेगा। और इस रिजल्ट को अगर आप यहाँ पे क्रैक कर जाते हो तो आपको बुलाया जाएगा नेक्स्ट जो सिचुएशन टेस्ट है या फिर इंटरव्यू जो है उसके लिए। तो सिचुएशन टेस्ट में क्या होगा, आपको कुछ मटेरियल्स वगैरह दिए जाएंगे और फिर उस मटेरियल से आपको कुछ मॉडल्स बनाने के लिए कहा जाएगा। अब वो मॉडल आप कैसा बनाते हो, किस तरह का आप क्रिएटिविटी दिखाते हो, कलर को कैसे यूज करते हो, कंपोजिशन क्या है मटेरियल्स की, तो फाइनली इन सब के बेसिस पे आपका यहाँ पे स्कोर डिसाइड होगा और then एक फाइनल रिजल्ट निकलेगी, एंड then वहां पे अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तब जाकर के आप NIFT जो है, इसके अब काफी सारे कैंपस है। NIFT जो है National Institute of Fashion Technology, इसके इंडिया भर में काफी सारे कैंपस है। आपको दिल्ली में मिलेंगे, श्रीनगर में, कांगड़ा में, पटना में, शिलोंग में मिलेंगे, नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है, तो हरियाणा में आपके है। तो अलग अलग जगहों पे काफी सारे कैंपस है। तो आपके स्कोर के अकॉर्डिंग जो है आपको वहां पे प्लेसमेंट जो है वो बेसिकली आपकी एडमिशंस होगी आपके स्कोर के हिसाब से ना। तो ये तो मैंने बताया था कि अगर आपकी साइंस स्ट्रीम नहीं है तो बी डॉट जो डेस वाला जो प्रोग्राम जो है उसके लिए, then bachelor of fashion technology अगर आपका साइंस स्ट्रीम है तो उस केस में आपको बस एक पेपर देना होगा, that is general ability test, 100% का जो है बस इसी का वेटेज होगा। उस केस में आपको CAT वाली टेस्ट या सिचुएशन टेस्ट जो है वहां पे नहीं है BF take के लिए। और यहां पे आप देखोगे तो इंग्लिश हिंदी में ही क्वेश्चंस आएंगे, लेकिन एग्जाम जो है 3 आवर की होगी।
क्वेश्चंस भी 150 होंगे और इसका डिवीजन कुछ ऐसा है कि कम्युनिकेशन एबिलिटी, इंग्लिश एप्रीहेंशन के लिए 45 मार्क्स, क्वांटिटेटिव एबिलिटी के 30 क्वेश्चंस होंगे, एनालिटिकल लॉजिकल रीजनिंग के 25 होंगे, जनरल नॉलेज के 25 होंगे एंड कुछ केस स्टडी होंगे 25 मार्क्स के। याद रखना ये जो नंबर ऑफ डिविजन्स जो है क्वेश्चंस का, ये चेंज हो सकता है, ठीक है। ये उन्होंने अपने वेबसाइट में, अपने ऑफिशियल वेबसाइट में प्रोवाइड किया हुआ है, मैं वहां से देख के बता रहा हूं। लेकिन उन्होंने ये भी साथ में मेंशन किया है कि ये लाइक ऐसा है कि इसको वो लोग अगर चाहे तो चेंज कर सकते हैं थोड़ा बहुत, ठीक है। नाउ इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो मैं क्या करूंगा, हमारी जो Telegram ग्रुप है ना, तो उस Telegram ग्रुप में मैं इसका जो भी ऑफिशियल वेबसाइट है या फिर इससे इस एग्जाम से रिलेटेड जो भी पैटर्न या जो भी अभी इसके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स जो भी है, नोटिफिकेशंस है, डॉक्यूमेंट्स जो भी है, ये सभी मैं अपने Telegram चैनल में मैं अपलोड कर दूंगा, तो आप वहां से जाकर के ले सकते हो। Telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। नाउ कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स देख लो, किसके रिगार्डिंग, NIFT 2023। तो 2023 आप में से वो स्टूडेंट जो क्लास 12 में अभी स्टडी कर रहे हो या फिर क्लास 12 पास कर गए हो, उन दोनों के लिए ये वीडियो है। तो कुछ इंपॉर्टेंट डेट है, याद रखना है। लास्ट डे जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का है वो देख लो, 31 दिसंबर है, ज्यादा दिन नहीं है, है ना, लाइक अराउंड 1 वीक के आसपास है। तो 1 वीक का आपके पास टाइम है, अगर आप इसके लिए अप्लाई करते हो तो रजिस्ट्रेशन 31 दिसंबर तक है। आप अगर 31 दिसंबर के बाद में भी अप्लाई कर सकते हो, आपको एक वीक का और टाइम दिया जाएगा, लेकिन याद रखना है एक वीक का और टाइम दिया जाएगा, 31 दिसंबर के बाद एक वीक का और टाइम दिया जाएगा, मतलब जनवरी का फर्स्ट वीक में। लेकिन उस केस में आपको एक 5000 रुपीज का फाइन पे करना पड़ेगा because of late फी। तो 5000 एक्स्ट्रा क्यों पे करना है ना, तो आप अपना 31 दिसंबर तक आप अपना कंप्लीट कर सकते हो रजिस्ट्रेशन। एडमिट कार्ड वगैरह जो है वो ये टेंटेटिव डेट्स है, जनवरी में आ जाएंगे। रिजल्ट का आप एग्जाम का आप देख लो 5 फरवरी 2023 है ना। तो 5 फरवरी 2023 में कौन सी एग्जाम होगी आपकी, CAT and GAT, ये दोनों ही एग्जाम जो है इसी सेम डे को होगी, ठीक है, सेम डे को होगी। आपके रिजल्ट आएंगे मार्च 2023 में, CAT and GAT का टेस्ट मिला करके, और फिर उसके हिसाब से फिर आपका रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा और फिर आपको बुलाया जाएगा सिचुएशन टेस्ट या इंटरव्यू के लिए अप्रैल के महीने में, और फिर फाइनल रिजल्ट जो है वो आएगी आपकी मई के महीने में, ठीक है। और फिर उसके बाद में आपके स्कोर के अकॉर्डिंग आप लोगों का मई या जून के महीने में सीट का एलोकेशन किया जाएगा। याद रखना है ये सब टेंटेटिव डेट्स है, लेकिन जो मैंने बताया कि मैं लगातार इन सब चीजों के बारे में अपडेट करता रहूंगा। डिस्क्रिप्शन में है तो लिंक है Telegram की, आप डायरेक्टली जुड़ के आप मुझसे बात कर सकते हो। Thank you.